So hello everyone, welcome back to the channel and I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो यार पिछले वीडियो में हमने बात की थी Gallery Vision के डैशबोर्ड के बारे में कि Gallery Vision क्या क्या फीचर हमें प्रोवाइड कराता है। तो आज और डिटेल में जाने की Gallery Vision पे अकाउंट कैसे क्रिएट होगा हमारा एंड Gallery Vision को कैसे हम साइन करेंगे एंड Gallery Vision पे अपने सॉन्ग कैसे रिलीज़ करेंगे, एक ही वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो आपने लास्ट तक जरूर देखना है। सो चैनल पे पहली बार आए, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना लेटेस्ट वीडियो की अपडेट के लिए। तो चलिए करते हैं वीडियो शुरू। देखिए यहाँ पे आपको देखेगा, जैसे आप इसकी वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा sign up for free. Just आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। Then form open होते ही आपसे कुछ डिटेल मांगेगा, वो आपने यहाँ पे फिल करनी है। देखिए यहाँ पे फर्स्ट नेम, देन उसके बाद लास्ट नेम, कंपनी का नाम, आपकी कोई कंपनी है या फिर आप एक इंडिविजुअल आर्टिस्ट हैं तो यहाँ पे क्या करना है, आपको अपना नाम खुद का डाल देना है। देन उसके बाद आपका ईमेल आईडी, तो कॉन्टैक्ट नंबर आपने यहाँ पे वही डालना है जो आपका ऑफिशियल कॉन्टैक्ट हो, जिससे कि Gallery Vision आपके साथ कॉन्टैक्ट करे। तो देखिए यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन और मिलेंगे, record label, artist and distributor. तो देखिए अगर आप एक इंडिविजुअल आर्टिस्ट हैं तो आपको यहाँ पे आर्टिस्ट पे टिक करना है, अदरवाइज़ अगर आप एक लेबल हैं तो आपको यहाँ पे लेबल पे क्लिक करना है। ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटर पे आप क्लिक कर सकते हैं। देन उसके बाद देखिए यहाँ पे आएगा आई हैव, आपको पॉलिसी जो है वो सारी यहाँ पे एग्री करनी है। देन उसके बाद क्या करना है, आपको साइन अप पे क्लिक करना है। साइन अप करते ही आपका जो आपने यहाँ पे ऑफिशियल कॉन्टैक्ट नंबर दिया है इस पर क्या आएगा, व्हाट्सएप मैसेज आएगा। देन Gallery Vision क्या करेगी, आपसे कॉन्टैक्ट करेगी थ्रू व्हाट्सएप। देन वहाँ पे सारा डिस्कशन होगा, जो भी होगा Gallery Vision का जो भी रिक्वायरमेंट होगा वो आपसे वहाँ पे मांगेंगे। एंड अगर आपको कोई इसमें इशू आता है Gallery Vision का, आपको अगर डैशबोर्ड नहीं मिल रहा तो आप हमसे कॉन्टैक्ट करिए, हम आपका चैनल रिव्यू करेंगे, देन आपका प्रोफाइल रिव्यू करेंगे, देन आपको बता देंगे कि आपको इसका जो डैशबोर्ड है वो मिल सकता है या नहीं मिल सकता है। तो चलिए अब चलते हैं हम यहाँ पे। जैसे आपको Gallery Vision जो है वो प्रोवाइड कराता है आपको लॉगिन डिटेल, तो आपको क्या करना है, लॉगिन बटन पे यहाँ पे क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे क्या करना है, आपको user name and password fill करना है, देन कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आप आ जाएंगे Gallery Vision के मेन डैशबोर्ड में, जो कि लेफ्ट साइड देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखेंगे। डैशबोर्ड आ गया, bulk delivery and releases, promotion, label and artist, support request, mailing list, data feeds, reporting, यहाँ से आप अपना एनालिटिक्स देख सकते हैं, शेयर रिपोर्ट यहाँ से आप जनरेट कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन ये आपको Gallery Vision यहाँ पे प्रोवाइड कराता है, तो काफ़ी अच्छे फीचर्स हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर आपको एक सॉन्ग रिलीज़ करना है तो आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, एक लेबल यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि कुछ एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मैं हाइड करके रखूँगा किसी सिक्योरिटी रीज़न की वजह से। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपने सबसे पहले क्या करना है, अपना लेबल क्रिएट करना है। ठीक है, लेबल नेम यहाँ पे डालेंगे, देन उसके बाद ऑफिशियल ईमेल आईडी यहाँ पे डालेंगे, देन कंट्री सेलेक्ट करना है आपने। वेबसाइट यहाँ पे कंपलसरी नहीं है, बस आपको क्या करना है, अगर आप सिंपल यहाँ पे करना चाहते हैं लेबल क्रिएट तो यहाँ पे क्लिक करके आपको यहाँ पे क्या करना है, क्रिएट लेबल पे क्लिक करना है। देन आपका लेबल जो है वो क्रिएट हो जाएगा। देन उसके बाद क्या करना है, आपने आर्टिस्ट क्रिएट करना है। आर्टिस्ट में भी यहाँ पे ऐड न्यू आर्टिस्ट करके आप यहाँ पे बेसिक डिटेल डालेंगे जो कि आपका आर्टिस्ट है, एंड उसके जो spotify एंड आईट्यून के जो जितने भी आर्टिस्ट प्रोफाइल है वो आपको यहाँ पे लगाने पड़ेंगे, नहीं तो क्या होता है कई बार हमारा जो प्रोफाइल है वो किसी अनदर प्रोफाइल पे लिंक हो जाता है या फिर हमारे न्यू प्रोफाइल क्रिएट हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपको मेक श्योर कि आप उसी आर्टिस्ट के यहाँ पे आपको यूआरएल देने हैं एंड क्रिएट आर्टिस्ट पे क्लिक करना है। देखिए हमारा लेबल भी क्रिएट हो गया, देन हमारा आर्टिस्ट भी क्रिएट हो गया। अब हम करते हैं अपना सॉन्ग रिलीज। सॉन्ग रिलीज करने के लिए क्या करना है, आपको सबसे पहले रिलीजेज में जाना है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको दिखेगा न्यू रिलीज। न्यू रिलीज पे क्लिक करते आपके पास यहाँ पे एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, अपने सॉन्ग की सारी की सारी डिटेल यहाँ पे फिल आउट करनी है। देन उसके बाद क्या करना है, आपको लेबल में क्लिक करके यहाँ पे जो आपने अभी लेबल क्रिएट किया वो यहाँ पे लेबल आपने सिलेक्ट करना है। कैटलॉग नंबर यहाँ पे क्या आएगा, तो देखिए कैटलॉग नंबर होता है, आपने कोई भी लेबल यहाँ पे क्रिएट किया है जस्ट उसका नाम यहाँ पे डाल दीजिए। जैसे कि एग्जाम्पल दिया हुआ है A B C zero zero one, यहाँ पे आपने कोई भी लेबल क्रिएट किया, देन उसके बाद कोई डिजिट लगा दिए, यानी कि आपके जो सॉन्ग है वो सीक्वेंस में यहाँ पे आपके पास अपडेट होते रहे, तो ऐसा कोई इशू नहीं है इसमें, आप सिंपली यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद देखिए आपके सॉन्ग का यहाँ पे टाइटल आएगा, जो भी आपका सॉन्ग है उसका आपने यहाँ पे टाइटल यहाँ डालना है। देन उसके बाद जो भी आपने आर्टिस्ट अभी क्रिएट किया वो यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं, आपके पास आर्टिस्ट आ जाएगा। देन आपको यहाँ पे क्लिक करना है उसको। देन उसके बाद देखिए रिलीज टाइप में क्या करना है, अगर आपका एल्बम है तो एल्बम कीजिए, ईपी है तो ईपी, एंड अगर एक सिंगल रिलीज है देन आपको यहाँ पे सिंगल रिलीज। यूपीसी में आपने कुछ नहीं करना है, अगर आपका पहले से रिलीज़ है तो आप डाल सकते हैं यूपीसी, अगर नहीं एक फ्रेश रिलीज़ है तो आपको यूपीसी एम्प्टी रखना है। ईएन कोड आपको एम्प्टी रखना है। देन फॉर्मेट आपको क्या करना है, डिजिटल यहाँ पे सिलेक्ट करना है। देन उसके बाद जो भी आपका जेनर है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। देन सब जेनर जो भी है आपका वो यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। बंडल प्राइस आपको डिफॉल्ट रहने देना है, यहाँ पे आपको कोई चेंजेस करने की ज़्यादा जरूरत नहीं है। ट्रैक प्राइस भी आप यहाँ पे एक टी वन आप यहाँ पे रख सकते हैं। देन उसके बाद देखिए कवर इमेज यहाँ पे चूज़ करके आपको जो भी आपका आर्ट है थ्री थाउजेंड बाई थ्री थाउजेंड यहाँ पे आपसे डिमेंशन मांगेगा, आपने यहाँ पे क्या करना है, अपने आर्ट वर्क को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो देखिए बहुत सारे लोगों को यहाँ C line and P line में बहुत सारे एरर्स आते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है, सिंपली आपको क्या करना है, ईयर डाल देना है जिस ईयर में आप सॉन्ग रिलीज़ कर लें, देन स्पेस, देन उसके बाद जो भी आपका लेबल है वो यहाँ पे आप डाल सकते हैं, ठीक है। आप जो भी आपका लेबल कंपनी का नाम है या फिर यहाँ पे आप अपना नाम भी डाल सकते हैं, जो भी आपका नाम है, जो आर्टिस्ट का नाम है वो भी यहाँ पे आप डाल सकते हैं, लाइक दिस, ठीक है। तो एरर आपका यहाँ से हट जाएगा। देन उसके बाद सेम इसको कॉपी करके आप नीचे भी डाल सकते हैं, तो यहाँ से भी आपका एरर जो है वो रिमूव हो जाएगा। देख सकते हैं आप यहाँ पे एरर कोई नहीं आ रहा। देन रिटर्न बाय, जिसने सॉन्ग राइट किया है, ठीक है, जिसने से अपने लिरिक्स जो है वो लिखे हैं वो आप यहाँ पे उसका नाम डाल सकते हैं। पब्लिश कौन कर रहा है, ठीक है, पब्लिश यहाँ पे आप डाल सकते हैं, जो भी आपने सपोज दैट कि मैं इसको पब्लिश कर रहा हूँ तो मैं ही अपना यहाँ पे नाम डाल दूँगा। प्रोड्यूस्ड बाय यानी कि प्रोड्यूसर का नाम यहाँ पे डाल के, एंड यहाँ पे एक्सप्लिसिट पे आपको नो क्लिक करना है, आपका आर्ट वर्क सही है, नो करना है इसको, ठीक है, हमारा आर्ट वर्क एक्सप्लिसिट नहीं है।
देन उसके बाद एक्सक्लूसिव आपको यहाँ पे नो रहने देना, स्टार्ट रिलीज डेट यहाँ पे आएगा आपका, जैसे कि यहाँ पे लिखा है सेल डेट, तो यहाँ पे क्या आएगा आपका रिलीज डेट, आपने कौन सी डेट को ये रिलीज़ करना है। तो यानी कि आज 23 है तो मैं 23 यहाँ पे फिल कर देता हूँ। देन उसके बाद हमारा सॉन्ग पहले तो रिलीज़ नहीं है, नहीं हमारा सॉन्ग जो है अभी एक फ्रेश रिलीज़ है, तो यहाँ पे हम नो रहने देंगे। देन उसके बाद डिस्क्रिप्शन में कुछ आपको डालने की ज़रूरत नहीं है। एंड उसके बाद वर्ल्ड वाइड हमने इसको रिलीज़ करना है। देन यहाँ पे क्या करना है, आपको क्रिएट बटन दिखेगा, जस्ट आपने क्रिएट बटन पे क्लिक करना है एंड आपका यहाँ पे सॉन्ग जो है वो ड्राफ्ट हो जाएगा। ठीक है, आप देख सकते हैं सॉन्ग मेरा ड्राफ्ट हो चुका है। देन उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे आपको दिखेगा अपलोड कवर आर्ट, यहाँ पे आपको कवर आर्ट यानी कि जो आपका कवर आर्ट है एक स्क्वायर डिमेंशन में होना चाहिए, वो आप यहाँ पे क्लिक करके अपडेट कर देंगे। देन उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको दिखेगा नीचे ऑप्शन ट्रैक, ट्रैक पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड एक बटन दिखेगा ऐड न्यू ट्रैक, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आपको क्या करना है, बेसिक डिटेल डालनी है जो भी सॉन्ग के रिलेटेड डिटेल है, यानी कि उसका टाइटल क्या है, देन उसका आर्टिस्ट कौन है। तो मैं यहाँ पे एक बेसिक डिटेल यहाँ पे आपको दिखाने के लिए यहाँ पे डाल देता हूँ। ठीक है, देन यहाँ पे मैंने बेसिक डिटेल यहाँ पे फिल आउट कर दी है। लिरिक्स यहाँ पे नहीं आएगा, लिरिक्स का नाम यहाँ पे क्यों नहीं आएगा, बिकॉज हमने क्या किया है ऊपर इसमें इंस्ट्रूमेंटल सेलेक्ट किया है, ठीक है, नो वोकल किया है, तो इसलिए यहाँ पे नाम नहीं आएगा। अगर मैं यहाँ पे वोकल करता तो यहाँ पे भी मुझे लिरिक्स का यहाँ पे नाम देना पड़ता है। ठीक है, अगर आपके लिरिक्स हैं तो यहाँ पे उसका नाम दीजिए, देन आपके जो भी लिरिक्स हैं वो यहाँ पे आप सबमिट करके सेव ट्रैक पे क्लिक कर दीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे लास्ट नेम मैंने नहीं डाला है तो लास्ट नेम भी डाल देते हैं, जस्ट सैम्पल के लिए बता रहा हूँ मैं आपको कैसे कैसे क्या करना है। ठीक है, तो ये देख सकते हैं यहाँ पे आपने सेव ट्रैक पे क्लिक करना है, तो यहाँ पे आपका ट्रैक जो है वो सेव हो चुका है। देन उसके बाद देखिए यहाँ पे आपसे वेब फाइल मांगेगा, क्लिक टू अपलोड, यहाँ पे आपको क्लिक करके एक वेब फाइल यहाँ पे आपको अपलोड करके देन यहाँ पे सबमिट कर देनी है। ठीक है, देन सारा डिटेल फिल आउट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा सेव एंड मेक फाइनल, तो जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है एंड सेंड एनी वे पे क्लिक कर देंगे तो आपका सॉन्ग जो है वो विद इन ट्वेंटी फोर आवर आपका सॉन्ग लाइव हो जाएगा। मे बी कई बार होता है ट्वेल्व आवर में भी आपका सॉन्ग लाइव हो जाता है। तो आपको मैंने सारा प्रोसेस बता दिया कि क्या क्या प्रोसेस है, कौन कौन सी डिटेल हमें अपने सॉन्ग रिलीज़ करने के लिए यहाँ पे फिल आउट करनी है। तो आई होप आप समझ गए होंगे सारा ए टू जेड प्रोसेस। अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत आती है यहाँ पे या फिर कोई एरर मैसेज शो होता है तो आप नीचे कमेंट करिए, मैं आपका क्वेरी जरूर रिजॉल्व करूँगा, या फिर आप मेरे ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.